है हलो गाईज इस वस्त मैं बैठा हूँ उस जगह बे जो कुछ टाइम पहले तक अस्तल का को ना वा गड़ता था और अस्तल का लाट ले लिया है यह पर गाओं कटम होता था रोड कटम होता है जंगल सुरू हो जाता है बहुत पत्ली रोड थी जाड़ी आती है दर लगता अकेले तो अब इस जगह की हालात बूरे बदल चुके हैं यहां से एक 30-50 चौड़ी रोड निकल रही है सरकारी पीड़ुटी की और इस जगह की रंगत बदल चुकी है इस रोड की दे रंगत बदल चुकी है अब इस रोड में नुए में कहीं गाड़ीया चलती है विजी रूट हो गया है, सुबह मॉनिक वाक वाले काफी सारे लोग डिखते हैं, शाम को इवनिय वाक में काफी सारे लोग डिखते हैं, और जहरादू नहीं, जहरादू से बाहर के शहर के लोग भी आते हैं, और अलग स्टेट के लोग भी सोड़ से आते हैं, बड़ी यहां पहले मुश्किन से पैदल कोई दिख जाता था जंगल से खासवास लेकिए आता हूँ तो मैं आपको दिखाता हूँ इस वह तिक दर्शार अब यह रोड जो है अब यहां से आ रही है यह यह यहां पर देखिए आने जोड़ी हो चुकी है एक बार इसम भराई हो चुकी है अब इसमें दोबारे भराई होगी पत्थर की रोड यहां बिछेंगी उसके बाद दार्कुल का अप्रेटो जाएगा अभी तो कुछ भी क्राउड नहीं, उसके बार काफी क्राउड बढ़ जाएगा यह बहुत पुरानी टंकी है यहापे इसकी क्या दर्शा होने वाली है पताने रहेगी या नहीं रहेगी अभी तो फिलाल भाग कमपानी है यह टंकी यह है यह भी बनाई थी लेकिन यह अंसक्सेस्फुल रही पीच्छे कुछ धर है यह पावाल मौन है यह गाउं से रूणा रही है और यह ऐसे करके जा रही है सीदा सहे जारा रोल में जाके गने पुराएगा कि फूचर में इस चरफ की क्या दसा सुने वाली है इतना चेंजेस आने वाला है वो तभी पता चलेगा लेकिन यह रिकॉर्डिंग बनाने का मेरा मेरा में यह की बात में जो कमान होता है उस से मैं इस वीडियो को कंपेर करने वाला कि हाँ उस टाइम पर ऐसा था और अब ऐसा है समझ रहे हो इस जगा को में कमपेर करूँगा कि यहां पर ऐसे पेड़ थे यहां पर बागीचा था ना पता उस समय पर कोई होटल बन जाए कोई रस्टरूरंग बन जाए कुछ भी बन सकता है यहां पर टंकी थी आने आले टाइम में पता नहीं यहां पर टंकी रहती है यह नहीं रहती है इदर यह बगीचा था इदर एक पुरानी टंकी थी इदर मैं था आकाश नौट याल इदर यह खीए थे लिए लो जो ओके अपना जियान रखना हम भी अपना जियान रखेंगा काफी मच्छा रहें यह आपे ओके गाई यह अस्तल गाउं है अर अस्तल गाउं ही रहेगा ओके बाए और एक चीज़ आब बतायता हूं आज वो तारीक है आज है इक बाईस जून दोहजार बीस और सुबह के दस बच के दस मिनट हो रहे है ठीक है गाईस ओके बाए